Dear students, this side Gaurav from Kpc Academy. आज हम आपसे डिस्कस करेंगे आपके साथ लिस्ट ऑफ हेडिंग्स के बारे में। बहुत सारे बच्चे मुझे कहते हैं, कई बार कॉल्स आती हैं कि सर लिस्ट ऑफ हेडिंग के ऊपर वीडियो बनाओ, तो मैं आपको लिस्ट ऑफ हेडिंग्स के ऊपर कुछ समझाने लगा हूं। इसको सॉल्व करने का बहुत ही आसान तरीका है। ये सबसे बड़ी इसमें प्रॉब्लम आती है टाइम कंज्यूमिंग। बहुत सारे बच्चों का टाइम कंज्यूम होता है, बहुत सारा टाइम खराब होता है इसी क्वेश्चंस के ऊपर, जिसकी वजह से वो बाकी रीडिंग पूरी नहीं कर पाते। अगर आप चाहते हो कि आपकी बाकी रीडिंग पूरी हो जाए तो मैं जो आपको टिप्स बताने लगा हूं इसके ऊपर प्रैक्टिस करो। करना क्या है आपको, सबसे पहला काम जो आपको लिस्ट ऑफ हेडिंग दिया हुआ है, जितने भी लिस्ट ऑफ हेडिंग्स दिए हैं वो सारे उसके कीवर्ड्स दिमाग में रख लेने हैं। पढ़ने सारे हैं लेकिन उसके सारे कीवर्ड्स दिमाग में रख लेने हैं। बात याद रखनी है क्या, उसमें कीवर्ड्स याद रखने हैं। कौन से कीवर्ड्स, वो आपको रीडिंग कर करके पता ही है कि कीवर्ड्स कौन से बनाने हैं। अब आपने वो सारे कीवर्ड्स दिमाग में रख लेने हैं। दूसरी बात जो खास इंपॉर्टेंट, मैं अभी करके बताऊंगा आपको। दूसरी बात, आपने इसमें 90% क्वेश्चन का आंसर उसका फर्स्ट लाइन में ही मिल जाएगा। 5-10% इधर उधर हो सकता है तो आप सेकंड लाइन या लास्ट लाइन पढ़ लो। जितना बड़ा पैराग्राफ है उसका सारे का आंसर आपको पहली, दूसरी या लास्ट लाइन में मिल जाएगा, बाकी पैराग्राफ पढ़े बिना। अब मैं आपको ये सॉल्व करके बताऊंगा, दिखाऊंगा कि कैसे। अगर आप इस प्रैक्टिस को कर लेते हो तो आप बहुत सारा अपना टाइम बचा सकते हो, जो दूसरे क्वेश्चंस के ऊपर जहां पर आपको प्रॉब्लम आती है वहां पर लगा सकते हो। और इसको हम करते हैं एक क्वेश्चन की हेल्प से। मैं 3 4 5 क्वेश्चन करूंगा, आपको करके बताता हूं कि किस तरह से जो मैं कह रहा हूं ठीक कह रहा हूं कि नहीं कह रहा हूं। कॉमन सेंस यूज करनी है इसमें, इन क्वेश्चंस को करने के लिए। मैं बिना उसका मीनिंग बताए, मैं उसकी कोई ट्रांसलेशन नहीं करूंगा, उसके कोई मीनिंग नहीं बताऊंगा, आपको ट्रिक बताऊंगा कि आप क्वेश्चन का आंसर कॉमन सेंस के साथ कैसे ढूंढ सकते हो। अगर आपको सारे मीनिंग हो सकता है वहां पर पता नहीं कौन सी रीडिंग आनी है, और हमें हर रीडिंग की कुछ ऐसे वर्ड्स बीच में होते हैं, अगर हम उसकी मीनिंग निकालने जाते हैं तो किसी वर्ड्स की वजह से मीनिंग भी निकाल पाते। तब आपको क्या करना है, कैसे इसको सॉल्व करना है। तो चलिए हम आते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर। मैंने लिस्ट ऑफ हेडिंग आपको स्क्रीन पर शो किए हुए हैं, आप देख सकते हो। तो आपने सबसे पहले ये है जो लिस्ट ऑफ हेडिंग्स मैंने रीडिंग नंबर 14 में से लिए हैं, आप उसमें देख सकते हो। तो कुछ मैं पढ़ के बताता हूं list of headings. Solving the puzzle of a papyrus document, number 1। Number 2, the importance of written document and different ways of recording them. तो इसमें से हम कुछ कीवर्ड्स मार्क करते चलेंगे। मैं इधर मार्क करता जाऊंगा, इसको मार्क कर देता हूं। सॉल्विंग द पजल एक या दो कोई बना सकते हो। पेपिरस डॉक्यूमेंट, टॉपिक का नाम पेपिरस है तो वो कीवर्ड नहीं बनेगा। उसके बाद है importance, importance, written records, written records, different ways. Third है यूज ऑफ, यूज आ गया, possibilities, future possibilities, use of, पहला है range, range of, range of, next में सजेशंस, पॉसिबिलिटीज, फ्यूचर पॉसिबिलिटीज, उससे नेक्स्ट में हाउ, क्वेश्चन पूछा है कैसे, हाउ कल्टीवेटेड, मैन्युफैक्चरिंग। ये वो वर्ड्स हैं जो हर एक को पता होते हैं, हर एक को पता होते हैं। नेक्स्ट है डिक्लाइन, नेक्स्ट है प्रिजर्वेशन, डिस्ट्रक्शन, डॉक्यूमेंट्स। आपके पास पेपर पेंसिल होगी, आप अपने पेपर पेंसिल लो, उसमें अंडरलाइन कर लो, सर्कल कर लो। प्रोसेस, प्रोडक्शन। ये मैंने, आप ये समझ के चलो कि मैंने ये मार्क किए, अंडरलाइन कर दिए। आप ये सोच के चलो आपके पास कॉपी, पेंसिल, पेन जो भी है, अगर आपके पास इसकी शीट है तो आप अंडरलाइन कर लो और इसको माइंड में पढ़ लेना एक बार, फटाफट इसको एक बार माइंड में पढ़ लेना है कौन कौन से वर्ड्स हैं। पहले में था सॉल्विंग, पजल, डॉक्यूमेंट, दूसरे में था रिटन रिकॉर्ड्स, डिफरेंट वेज, तीसरे में था use, range of, use, range of, कई तरह की रेंज है ना। फोर्थ में था सजेशंस, फ्यूचर पॉसिबिलिटीज, फिफ्थ में था कल्टीवेटेड, मैन्युफैक्चरिंग, सिक्स्थ में था डिक्लाइन, कम होना, सेवंथ में था प्रिजर्वेशन, डिस्ट्रक्शन, डॉक्यूमेंट्स, और एट्थ में था प्रोसेस, प्रोडक्शन। ये वर्ड्स हमने सारे पढ़ लिए। ये वर्ड्स हमारे माइंड में याद नहीं करने, बस एक बार माइंड में होने चाहिए कि ये वर्ड्स हमने पढ़े हैं। जब आप फर्स्ट लाइन, सेकंड लाइन और लास्ट लाइन पढ़ोगे तो आपके माइंड में आ जाएगा ऐसा वर्ड हमने पढ़ा हुआ है। तो चलो हम उस क्वेश्चन के ऊपर, पैसेज के ऊपर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है सेक्शन ए। तो सेक्शन ए पढ़ते हैं। ये हमें दिया गया है सेक्शन ए। आप सेक्शन ए स्क्रीन के ऊपर आपके पास आ रहा है तो आप सेक्शन ए की पहली लाइन पढ़िए।
ये आपके पास पैराग्राफ है। Libraries and archives are cultural crossroads of knowledge exchange where the past transmits information to present and where the present has opportunity to inform the future. ये पहली लाइन पढ़ ली। अब आपने इसकी, ये देखो कितना बड़ा पैराग्राफ है, दो पैराग्राफ के साथ मिलकर एक पैराग्राफ बना हुआ है। और लास्ट लाइन पढ़नी है फर्स्ट पैराग्राफ की। And the written documentation carries enormous cultural importance. Consider the consequence of signing the foundation documents of United Nations or conventions on biological diversity. इसमें हमें कुछ चीजें सामने नजर आई। क्या नजर आई? रिटर्न डॉक्यूमेंटेशन, हमने कहीं पर इसके बारे में पढ़ा था। फिर बात आई डॉक्यूमेंट की, इसके बार बार डॉक्यूमेंटेशन की बात कर रहा है, ठीक है, बार बार डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा है। तो हमने, हमें कुछ हिंट मिल गया कि बार बार डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा है, रिटर्न की बात कर रहा है। अगली सेकंड पैराग्राफ की भी first line, documentation requires writing tool, यहां पर भी राइटिंग टूल की बारे, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में बात कर रहा है। तो आप इस बाकी पैराग्राफ हमें कोई भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। बहुत बड़ा पैराग्राफ देखो, ए पैराग्राफ अगर आप पढ़ने बैठोगे, ए पैराग्राफ के अगर आप ए पैराग्राफ क्वेश्चन नंबर 28 जो दिया है अगर उसको पूरा पढ़ने बैठे तो सात आठ मिनट, छः सात आठ मिनट लग जाएंगे आपको पढ़ते हुए, और उतनी ही ज़्यादा कंफ्यूजन होगी। मेरा मानना यह है कि अगर आप क्वेश्चन की पहली आखिरी लाइन को ध्यान से पढ़ लेते हो और कीवर्ड्स के साथ मैच कर लेते हो, आपको आंसर मिल जाएगा। कारण यह है कि पहली लाइन में ही सारी की सारी मीनिंग दिया होता है, बाकी सारा पैराग्राफ उसकी एक्सप्लेनेशन होती है। लिस्ट ऑफ हेडिंग मैच करने के लिए अगर आप पहली लाइन का ध्यान से या लास्ट लाइन को ध्यान से पढ़ लेते हो तो आपको आंसर खूब बखूबी मिल जाएगा। तो इसमें हमने पहली लाइन पढ़ी पैराग्राफ की और आखिरी लाइन पढ़ी। पहली लाइन में तो हमें कोई भी कीवर्ड जो हमने सेलेक्ट किए थे मैच नहीं किया। आखिरी लाइन में हमारे पास वो कीवर्ड्स मैच किए, written documentation, documents, documentation requires writing, ऐसी सब चीजें हमें सामने, बार बार राइटिंग की बात हुई, बार बार डॉक्यूमेंटेशन की बात हुई। तो हम वापस लिस्ट ऑफ हेडिंग के ऊपर चलते हैं, हम देखेंगे कौन से लिस्ट ऑफ हेडिंग में राइटिंग की बात कर रहा था, डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा था। तो हम इस वापस अपनी स्क्रीन पर आते हैं। पहले में था सॉल्विंग पजल, दूसरे में था importance of written records and different ways of recording them. आप देख सकते हो रिटन रिकॉर्ड्स, तो रिकॉर्ड्स, डॉक्यूमेंट से रिकॉर्ड्स, तो आप कुछ कॉमन सेंस यूज करोगे तो आपको मिलेगा कि आपका आंसर आपको मैच किया हुआ मिल रहा है। आपको बस कॉमन सेंस लगानी है। अब जो आपने वर्ड्स, कीवर्ड्स मैच किए थे, जो अभी भी आपने पैराग्राफ में वर्ड्स फाउंड किए हैं, जो आपने पैराग्राफ में वर्ड्स निकाले हैं, आप उन वर्ड्स को टैली करके देखो, आपको काफी हद तक क्लैरिटी होनी शुरू हो जाएगी, हाँ इसका आंसर ये बनेगा। बस उसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है। तो आप इसमें देख सकते हो रिटर्न रिकॉर्ड्स की बात कर रहा है, डिफरेंट वेज की बात कर रहा है, है ना। वहां पर ये हमारे माइंड में स्ट्राइक किया, फटाफट हमने इसको स्ट्राइक किया, वापस दोबारा से उसको फिर अपने वर्ड्स के साथ जहां पर थे वहां मैच किया, <coughs> वहां पर भी है। Documentation require writing tool and surface upon which to record the information permanently. तो बार बार रिटर्न रिकॉर्ड्स की बात हो रही है, रिटर्न डॉक्यूमेंटेशन की बात हो रही है, इसका मतलब हमारा आंसर जो बनेगा वो क्या बनेगा, सेकंड वाला, the importance of written records and ways of recording them. तो ये हमारा आंसर बन गया सेकंड 28 का, जो 28 का क्वेश्चन है हमने इसके आगे हमारा आंसर क्या बन गया, इसका आंसर बन गया सेकंड। नेक्स्ट है paragraph section B. Section B के ऊपर आते हैं। सेक्शन बी का भी देखो पैराग्राफ बहुत सारा, बहुत सारा, बहुत ही बड़ा है। तो सेक्शन बी के पैराग्राफ के ऊपर आते हैं। Papyrus is strongly associated with Egyptian culture, although all the ancient civilization around Mediterranean used it. और लास्ट लाइन पढ़ लेते हैं। लास्ट लाइन दिया हुआ है, लास्ट लाइन दिया, the sheet was then crushed to extract the water, dried and then polished to produce a high quality writing surface. Individual sheets could be glued together and rolled up to make scrolls or folded and bound to form books. अब आप लास्ट लाइन के ऊपर ध्यान से अगर देखोगे, कोई मीनिंग निकालने की जरूरत नहीं है, आप ध्यान से देखोगे इसमें आपको एक क्लू मिल रहा है। क्या क्लू मिल रहा है देखो, the sheet was then crushed, then उसके बाद उसने बोला है, फिर कॉमा इंसर्ट किया, फिर उसने एंड लगाया, and then polished, and then दोबारा से है ना, and then polished to produce a high quality writing surface, फिर कॉमा इंसर्ट किया, individual sheets could be glued together, तीसरी चीज ग्लू की गई टुगेदर, फिर एंड लगाया, फिर उसने बोला rolled up to make scrolls, चौथी चीज की गई रोल्ड अप और फोल्डेड या फोल्ड की गई। फिर एंड लगाया, फिर उसको क्या किया गया, बाउंड टू फॉर्म बुक्स। पांच चीजें की गई, पांच चीजें की गई, क्या क्या, देन ये किया गया, देन ये, लास्ट लाइन में पांच चीजें बता दी उसने क्या क्या किया, कैसे किया, उसने ये बता दिया। तो हमारे पास एक हमने लिस्ट ऑफ हेडिंग जब पढ़ रहे थे उसमें एक हमने पढ़ा था प्रोसेस। तो आप उस लिस्ट ऑफ हेडिंग को देखो, मैं दिखाता हूं आपको लिस्ट ऑफ हेडिंग। आप उस लिस्ट ऑफ हेडिंग को देखो तो आपको पता लगेगा। पहले इसमें एक और इतने स्टेप्स बताए और यहां पर था प्रोड्यूस, साथ में प्रोड्यूस भी दिया हुआ है, उत्पादन। खैर, तो हम वापस आते हैं लिस्ट ऑफ हेडिंग के ऊपर। तो लिस्ट ऑफ हेडिंग जब हमने पढ़े तो वहां पर पहला था सॉल्विंग पजल, दूसरा था हमने आंसर निकाल चुके हैं, तीसरा था यूज रेंज ऑफ, चौथा था सजेशंस, पांचवा था हाउ कल्टीवेटेड, छठा था डिक्लाइन, सेवंथ कीवर्ड लगाया था प्रिजर्वेशन, डिस्ट्रक्शन, डॉक्यूमेंटेशंस, और आठवां था प्रोसेस और प्रोडक्शन। दोनों चीजें मैच की, प्रोडक्शन और प्रोसेस। प्रोसेस क्या होता है कि पहले ये किया, उसके बाद ये किया, उसके बाद किसी चीज को बनाने का तरीका, प्रोसेस यानी स्टेप्स। तो लास्ट हेडिंग में उसने बार बार कॉमा इंसर्ट किए, बार बार एंड यूज किया, वो बार बार देन यूज किया, वो आपको बता रहा है कि इसका आंसर ये है कि ये स्टेप्स हैं, यानी कॉमन सेंस लगाई हमने तो आंसर निकाल लिया, कोई एक्सप्लेनेशन कोई मीनिंग नहीं निकाला, सिर्फ कॉमन सेंस की वजह से कि उसने बार बार देन यूज किया, बार बार कॉमा यूज किया, बार बार एंड यूज किया, जिससे हमें पता लग गया कि इसका आंसर हमारा क्या बनेगा, प्रोसेस। और वैसे भी उसने आगे लिखा हुआ है प्रोड्यूस, किस तरह से बनाया जाता है, उसके आगे भी लिखा हुआ है प्रोडक्शन। दोनों कीवर्ड मैच कर गए। जब दोनों ही कीवर्ड आपने जो निकाले थे, दो या तीन, सारे मैच कर जाएं तो आंसर उसी का बनेगा आपका। तो ये हमारा आंसर क्या बन गया, सो सेक्शन बी का ट्वेंटी नाइन्थ का हमारा आंसर जो बन गया, <clears throat> आंसर नंबर हो गया एट। तो यहां पर हम एट लिख देते हैं।
सी सेक्शन आप खुद करोगे, आपके लिए दे दिया मैंने C section. Section D question number 31, section D, इतने बड़े बड़े अगर सेक्शन हम पढ़ने बैठ जाएं तो हमारा टाइम इधर ही कंज्यूम हो जाएगा, बाकी कहां से करेंगे। सेक्शन डी पहली लाइन में पहले वर्ड में ही आंसर मिल गया हमें, बिसाइड्स। बिसाइड्स, बिसाइड्स का मतलब क्या है? इन एडिशन, इसके अलावा। एक होता है बिसाइड, नेक्स्ट टू, उसमें एस नहीं लगा होता, अगर एस लग गया इट मींस इन एडिशन, उसके अलावा। सो, हमें ये वर्ड बता रहा है, बिसाइड्स ने आंसर हमें बता दिया कि इन एडिशन। हमने लिस्ट ऑफ हेडिंग पढ़े थे तो हमने पहले, मान लो मैं मार्क करता हूं इसमें, आपने अगर दिमाग में रखे होंगे तो बिल्कुल आपको आंसर मिलेगा, इसी, इसी एक वर्ड से आंसर मिल जाएगा पहली लाइन के। उसके बाद दिया हुआ है यूज, बिसाइड्स, देयर यूज। तो हमने बिसाइड्स भी पढ़ा था, यूज भी पढ़ा था। फिर आगे देखो, in record keeping papyrus stem were used in many other aspects, used, फिर आ गया यूज्ड मैनी अदर एस्पेक्ट्स। ये हमें काफी कुछ इसमें पहली लाइन में ही बता दिया, इसने काफी कुछ पहली लाइन में ही बता दिया। अब इसमें हमारे पास जो बार बार देखो, मैं फिर वही बात समझने की कोशिश करो, पहली लाइन में ही बार बार वो कह रहा है यूज, बार बार उसी चीज के ऊपर आ रहा है। तो हमने लिस्ट ऑफ हेडिंग में पढ़ा था कहीं पर यूज का इस्तेमाल हुआ था। अब हम देखते हैं कहां पर उस यूज के बारे में बात कर रहा था। अभी बाकी आगे लाइन पूरे पढ़े, आप पूरी लाइन भी नहीं पढ़ी, आधी लाइन में आंसर हमें मिल रहा है। तो हम वापस लिस्ट ऑफ हेडिंग के ऊपर जाते हैं, उसमें हम देखते हैं ये लिखा हुआ था, पहला था सॉल्विंग पजल, दूसरा था वो ऑलरेडी हो चुका हुआ है, तीसरा था यूज, यहां पर यूज की बात हुई तीसरे में, और रेंज, दूसरा था रेंज ऑफ। और यहां पर भी आपने जो पैराग्राफ ढूंढा है, डी पैराग्राफ की फर्स्ट लाइन पढ़ी है, वहां पर भी लिखा हुआ है यूज्ड फॉर मैनी, कई तरह से, है ना, मैनी एस्पेक्ट्स, कई एस्पेक्ट से। तो यहां पर भी रेंज ऑफ पर्पसेस, कई तरह से, so range of purposes, many aspects, ये भी कीवर्ड आपका मैच कर रहा है, उधर यूज वाला कीवर्ड आपका मैच कर रहा है, और इससे हमें पता लग जाएगा। एक आप हो सकता है कंफ्यूजन हो जाए, मैं आपकी अब एक कंफ्यूजन भी दूर करता हूं। यूज एक और लिस्ट ऑफ हेडिंग में है, सिक्स नंबर वाले लिस्ट ऑफ हेडिंग में देखो यूज है, अब हमारे को ये कैसे पता लगेगा आंसर ये वाला है कि वो वाला है? यहाँ पर देखो सिक्स्थ वाले लिस्ट ऑफ़ हेडिंग में भी आंसर है। मैं ये आपकी क्लैरिटी, आपको डाउट दूर करता हूँ। आपने मैंने बताना है, मैंने बताया कि आप सारे कीवर्ड्स जो आपने दो या तीन निकाले मैच करो। आपके जो पहले वाला क्वेश्चन है उसमें यूज वाला भी मैच कर गया, रेंज वाला भी मैच कर गया, वहाँ पर मैनी अदर एस्पेक्ट्स दिया हुआ है, रेंज ऑफ पर्पसेस वो उससे मैच कर गया। लेकिन जो सिक्स्थ वाला है आपके पास उसमें आप देखोगे वो क्या है, वो दिया हुआ है डिक्लाइन, दूसरा कीवर्ड है decline of use. Decline, decline के बारे में बात नहीं हुई लिस्ट डी पैराग्राफ में, फर्स्ट लाइन में डिक्लाइन के बारे में बात नहीं करा। इट मींस उसमें एक कीवर्ड मैच किया यूज, और जो पहले आपने ढूंढा उसमें दोनों ही कीवर्ड आपके मैच कर गए। सो इसलिए आंसर हमारा क्या बन जाएगा वो आप आसानी से देख सकते हो, आंसर आपका बन गया डी सेक्शन का थर्ड। लास्ट क्वेश्चन, इसी तरह से अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आप आसानी से अपने क्वेश्चंस के आंसर ढूंढ सकते हो, आपको मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम आएगी। तीन क्वेश्चन मैंने किए हैं और दो क्वेश्चन मैं आपको दूँगा। मैं ये लास्ट क्वेश्चन इधर डी पैराग्राफ है, ठीक है, आप इसको पढ़ लेना और लास्ट क्वेश्चन आप खुद सॉल्व करना, फिर इसका आंसर आपको नेट पे मिल जाएगा, नहीं मिलेगा आप मुझे कॉल करके पूछ लेना कि ये दो क्वेश्चंस किए हैं, नहीं समझ आएगा आप दोबारा से भी पूछ सकते हो। और मैंने लास्ट में भी एक, कल भी एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने अपने रिजल्ट्स भी डाले हैं, जिसमें हमारे ये टेक्निक्स यूज करने से बच्चे नाइन बैंड भी रीडिंग में ले रहे हैं, राइटिंग में सेवन पॉइंट फाइव भी ले रहे हैं, सेवन भी ले रहे हैं, बहुत सारे बच्चे रिजल्ट्स में पास भी हो रहे हैं। और अगर आप में से कोई भी आकर ज्वाइन करना चाहे ऑफलाइन और online classes, आप आसानी से इसको ज्वाइन कर सकते हो, हमें कांटेक्ट कर सकते हो और अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हो। आज के लिए, आप इस वीडियो के लिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अगर आप कुछ डाउट्स होंगे तो आप बता देना कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप पे मैसेज करके कि हमें पर्सनली ये प्रॉब्लम है, तो उस वीडियो के साथ भी हम कोशिश करेंगे आपको उसमें अपनी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की। Thank you very much.